नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PATHSHALA WITH KK में। एक पेपर कटिंग वायरल हो रहा है UP POLICE भर्ती से लेकर के, तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया, जिसमें बहुत सारे लोग बिहार के भी थे, तो अलग-अलग क्वेश्चन था, मैं बारी-बारी से सबका जवाब दूंगा। पहला तो कुछ लोगों ने ये पूछा कि सर क्या इसको अदर स्टेट यानी बिहार वाले भर पाएंगे, ठीक। दूसरा सवाल आप लोग का था, अगर हम लोग अदर स्टेट वाले भरते हैं तो क्या जनरल से आएंगे या फिर अपने ही कैटेगरी में आएंगे, ठीक ना। और तीसरे जो क्वेश्चन करने वाले थे उनका सवाल था कि सर एज काउंट जो है वह कब से होगा। चौथा फिर कमेंट किया कुछ लोगों ने कि सर ये फॉर्म कब से शुरू होगा, है ना। तो इन सारे चीज़ों पर बात करेंगे। वीडियो में आप धैर्य बना के बने रहिए, मैं सबका जवाब दूंगा और कैसे तैयारी करनी है, किस बुक से करनी है, मैंने कैसे की थी, सब कुछ मैं इसी वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। सबसे पहला तो मैं आपको ये बता दूं, जैसा कि अखबारों के माध्यम से बताया जा रहा है कि इसी हफ्ते से आपका शुरू हो जाएगा। तो देखिए, अखबार में पहले भी एक बार आ चुका था, तो जब तक ऑफिशियली रूप से कोई नोटिस नहीं आ जाती है, ठीक, तब तक आंख बंद करके भरोसा नहीं किया जा सकता है। लेकिन एक चीज़ और, इसको इग्नोर भी नहीं किया जा सकता है, क्योंकि इस बार जो है वह इसकी हवा बहुत तेज चली है, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन तीन बार अखबार में आ चुका है, है ना। तो इसको एकदम इग्नोर भी नहीं कर देना है और इसको एकदम सत्य भी नहीं मान लेना है। लेकिन इतना मान के चलिए कि अब जल्द ही आपका फॉर्म भराना शुरू होगा। इस वर्ष अगर नहीं हुआ, 10 से 12 दिन, तो अब 10 ही दिन बचा है, 12 दिन नहीं 10 दिन बचा है, तो अगर इन 10 दिन में नहीं होता है तो जनवरी में आपको निश्चित देखने को मिल जाएगा। ये चीज़ आप निश्चिंत हो लें, बिल्कुल मिल जाएगा। दूसरा क्वेश्चन कि क्या सर इसमें अदर स्टेट वाले भर सकते हैं? तो देखिए, यहाँ कोई रोक टोक नहीं है, आप कहीं के भी हों, किसी भी राज्य के हों, इस फॉर्म को बेहिचक भर सकते हैं। तो अगर भरेंगे तब फिर तीसरा क्वेश्चन था आप लोगों का कि सर अगर हम इस फॉर्म को भरते हैं तो फिर हम किस कैटेगरी में शामिल होंगे। तो देखिए, जैसे ही आपका राज्य बदला, उत्तर प्रदेश के आप बाहर से अगर बिलोंग करते हैं तो आप you are यानी कि जनरल कैटेगरी से काउंट किए जाएंगे। जी हाँ, आप चाहे भले बिहार में आप ओबीसी हों या फिर एससी हो या फिर एसटी हो, आपके पास डॉक्यूमेंट्स भी है, एनसीएल भी बना है, लेकिन यहाँ वह मान्य नहीं होगा। बहुत सारे लोगों ने यह भी कमेंट किया था कि सर केंद्र वाला जो सेंट्रल वाला होता है एनसीएल, वो वाला मान्य, तो नहीं, आप राज्य आपका चेंज हुआ तो आप कोई भी दस्तावेज लगाएंगे आपका मान्य नहीं होगा। आपका आरक्षण जो है वह आपके राज्य में, आपकी पुलिस जो है बिहार पुलिस में आप पाते हैं, ठीक ना। यूपी के लड़के भरते हैं तो वहाँ ये भी नहीं पाते हैं। यूपी वाले बिहार में जनरल कैटेगरी में आते हैं, तो भाई बिहार वाले भी यूपी में जनरल कैटेगरी में आए थे, ठीक। चाहे आप वहाँ जनरल हैं तब भी यहाँ जनरल में ही आएंगे, वहाँ अगर S C S T O B C हैं तब भी आप जनरल में ही आएंगे। तो इस चीज़ से एकदम बिल्कुल वाकिफ हो लें आप कि आपको कैटेगरी का लाभ नहीं मिलने वाला है, ठीक ना। कैटेगरी का लाभ या किसी भी चीज़ का आपको लाभ नहीं मिलने वाला है, सब आप जनरल में ही आपका काउंट होगा सारा, कट ऑफ, हाइट वाइट सब जो भी है सब आपका जनरल से ही जो है वो लिया जाएगा। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें। तीसरी और सबसे बड़ी बात, क्या सर इसका एज जो है, एज कब से रहेगा? तो देखिए एज जो है वह मान के ये चलिए कि एक जनवरी से ही काउंट होगा, क्योंकि वैकेंसी जो आएगी ना वो लगभग एक जनवरी के ही आसपास आने वाली है। तो एज का जो है फंडा वह एक जनवरी से ही काउंट होगा, ये मान लीजिए, माना ऐसा जा रहा है, लेकिन बाकी अभी क्लियर तब होगा जब नोटिफिकेशन आएगा, ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा। क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं यूट्यूब पर ही, उन्होंने बताया है जुलाई, है ना। तो दरअसल जानकारी तो किसी के पास पुख्ता नहीं होती है, बस एक अनुमान ही लगाया जाता है। अब भाई आयोग के मन में क्या चलता है ये तो आयोग हम लोग से डिस्कस नहीं करती है, हम लोग बस एक अनुमान लगाते हैं कि पिछली बार ऐसे हुआ था तो शायद इस बार ऐसे हो, ठीक। तो ये चीज़ होता है। तो बाकी आप इंतज़ार करेंगे ऑफिशियल जो नोटिस होता है उसके आने तक का, जब नोटिफिकेशन आ जाएगा फिर आपको खुद ही सब कुछ क्लियर हो जाएगा। उस पर फिर मैं जब ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से हाइट कितनी होती है और फिर syllabus क्या क्या है, क्योंकि अगर कुछ syllabus बदलता है तो सब कुछ उसमें इंक्लूड करके हम लाएंगे। हालांकि हाइट वाइट तो चेंज नहीं होता है, लेकिन मैं ये नहीं चाह रहा हूँ कि हाइट पर अलग वीडियो बनाएं फिर syllabus पर अलग वीडियो बनाएं, ऐसा नहीं मैं चाह रहा हूँ। मैं चाह रहा हूँ जब ऑफिशियल नोटिस आए, नोटिफिकेशन आए, तो उसी में मैं सब कुछ हाइट वेट जो भी आपका रिटर्न का syllabus है, दौड़ने का क्या है, सब कुछ मैं उसी में डिस्कस करूं और बिल्कुल उस नोटिस के ही अकॉर्डिंग, है ना। ऐसे नहीं कि अपने मन से बना दे, नोटिस में कुछ परिवर्तन हो तो फिर दूसरा बनाना पड़े, है ना। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप लोग बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे कि फॉर्म कब तक आने वाला है, भरेंगे फॉर्म को कौन-कौन, ठीक ना, और आप किस कैटेगरी में काउंट किए जाएंगे। तो ये सब चीज़ आप उम्मीद करता हूँ मैं आप समझ गए होंगे, है ना। तो अगर देखिए, हाँ, और मैंने ये भी बात की थी कि मैंने कैसे की थी तैयारी, तो इस पर भी मैं फुल डिटेल में वीडियो बनाऊंगा दोस्तों, इस पर भी मैं फुल डिटेल में वीडियो बनाऊंगा कैसे क्या पढ़ना चाहिए। इसके लिए देखिए कम पढ़ के भी आप UP POLICE में जॉब पा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि खाली जीके जीएस जीके जीएस रटते रहे तो हो गया, नहीं। मैं आपको स्ट्रेटजी बताऊंगा कैसे जिस जिस सब्जेक्ट को पूछ रहा है उसी को टारगेट करना होता है। इसमें फालतू टारगेट करेंगे तो समय गवाएंगे और हासिल बहुत थोड़ा ही कर पाएंगे, है ना। इसलिए टारगेट उतना ही करिए जितना में काम बन जाए, है कि नहीं? टारगेट उतना ही करें, क्योंकि आपको लेना है नौकरी, आपको पढ़ाना नहीं है। अगर पढ़ाना है तो फिर हमसे जुड़े रहिए, मैं अलग से फुल डिटेल बनाता हूँ, उसमें आप पढ़िए, ठीक ना। लेकिन अगर आपको नौकरी पानी है तो आप टारगेट सेट करिए, उसी टारगेट पर फोकस करिए, उसी टारगेट पर आप हमला करिए, सफलता जो है वह मिलती है ऐसे करके। तो बाकी मैं विशेष रूप से चर्चा करूंगा अगले वीडियो में, कैसे करना है पढ़ाई, syllabus कौन-कौन सा होगा और कौन-कौन सी किताबें होंगी जो आपको आपकी यूनिफॉर्म तक पहुंचाएगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।